हाज शुडेंस गुड मॉनिंग आज हम हिंदी में क्या सिखने वाले बताए आपको आज हम हिंदी में एक्टिविटी करेंगे और हमारे एक्टिविटी क्या होगी मैचिंग अपने आगे मैचिंग सीखा होगे ना आगे की क्लासिस में आज हम हिंदी में भी मैचिंग सीखें आपको क्या करना है एक साइड मैंने letter दिये होंगे और दूसरी साइड उसके related pictures दिये होंगे आपको अक्षर को उसके सही pictures के साथ match करना है तो चलो एक बार मा practice कर लेते हैं ये कौन सा अक्षर है और तो इसमें और के related कौन सा picture है ये है नहीं ये तो इमली है ये है नहीं ये तो आम है तो ये क्या है अक्षर और से अक्षर तो हम इसको last picture के साथ match करेंगे और इसे इमली तो इसे इमली यहां है now last one ये है आ तो आ से आम होता है तो हम से यहां पे जोइन करेंगे now this activity we will do in our not book now take out your Hindi not book last में हमने क्या लिखा था स्वर का revision करा था तो अब हम स्वर से related activity करेंगे आपको क्या करना है उपर heading लिखना है activity one और फिर date लिखनी है और मैंने heading डाला है आप सिर्फ matching भी लिख सकते हो क्या लिखना है या तो यह लिखना है अक्षर को उससे शुरू होने वाले जित्र से मिलाओ या उपर सिर्फ matching लिख देना अब नीचे की activity करेंगे आपको एक side सारे letters लिखने है मैंने कैसे लिखा है एक अक्षर लिख के एक line skip कर दी है फिर एक अक्षर लिखा है फिर एक line skip कर दी आपको भी वैसे ही एक side अक्षर लिखना है और दूसरी side pictures draw करने है फिर इन अक्षरों को उसके related picture से match करना है तो चलो शुरू करते है matching ये क्या है आप तो आ से related इसमें कौन सा picture है ये है नहीं ये है yes आ से आ फिर उ से उन तो हम उन के साथ match करेंगे फिर इसे इमली है नहीं है तो इसे और क्या होता है इनाम भी होता है तो यहां इनाम है तो हम इनाम के साथ match करेंगे फिर ओ से ओस ये है ना ओस ओ से ओस तो हम उपर वाले picture में match करेंगे और last में अम है तो यहां कौन सा picture बचा ये ये क्या है अंक अंक से अंक नंबर्स को क्या बोलते है अंक बोलते है तो हम इसके साथ match करेंगे तो यह थी हमारी matching की activity आपको अच्छे से लिखना है पिच्चास ट्रो करने है और मैं चिंकरना है थैंक यू